22 अक्टूबर शुब मंगलवार, मंगलवार की हार्दिक शुब कामनाएं 22 अक्टूबर अंतराष्ट्रिय हकलाहत जागरुकता दिवस आईए, हम सभी बोलने से संबंधित इस विकार के बारे में जागरुकता फैलाएं और लोगों को स्पीच थेरपी के लाभों के बारे में जानकारी दें हकलाहत कम करने के लिए टिप्स 1. बोलने की गती को नियंत्रित करें 2. बोलने से पहले गहरी सांस लें 3. धीरे-धीरे पढ़ने का अभ्यास करें 4. पेशेवर भाषन चिकित सक से सलाह लें 5. कठिन शब्दों को बार-बार बोलने का अभ्यास करें 22 अक्टूबर भारत के यशस्वी ग्रह मंत्री अमित शाह जी को जनम दिन की हार्दिक बधाय एवं शुब कामनाएं 22 अक्टूबर पूर्विष्रो अध्यक्ष्वे ग्यानिक एस के रनकुमार जी को जनम दिन की बहुत-बहुत बधाय एवं हार्दिक शुब कामनाएं 22 अक्टूबर भारतिय स्वतंत्रता संग्राम के प्रेरना स्रोत्व सर्दार वल्ल भाई पतेल जी के बड़े भाई विठ्थल भाई पतेल जी की पुन्यतिति पर उन्हें विनम श्रद्धानजली मजेदार जानकारी, वर्तमान समय में भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्था है यह उपलब्दी देश की मजबूत आर्थिक विकासदर, बर्ती हुई और द्योगिक उत्पादन और सेवाक्षेत्र की वृद्धी के कारण हासिल हुई है रोचक तत्यों, सांस्कृतिक महत्वा और व्यभारिक चर्चा के लिए हमसे जुड़ें आधिक सामगरी के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें